हेलो बच्चों ये है Learners Achievement Test Lead Exam August 2022 का और केंद्रिविद्याले संगटन चैनले रिजन का है क्लास है थार्ड और ये है इंग्लिस का लैट का एक्जाम तो इसको आज डिस्कुस करेंगा देख लेते हैं इसमें क्या क्या है इसमें एक पैराग्राफ है उसके बाद कितने सारे क् है ये इसमें 20 क्वेस्टन से इनको आज हम सॉल्ब करेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं सबस्पहले है रीड़ फॉलिंग पैसेज और अंसर दे ग्वेस्टन्स देर ग्रेट मैनी मिलियंस फिस्स इन देख सी बट दिस स्टोरी इस अबाउट जस्ट वन आफ देम आफ देम लिड़ और स्टोरी से साथे है और सी अंसरो ब्रे चले ऑम हूं करते हैंने से बटे Te kali इस ऑन्योंग स्टत का आफ मन आ और मने मैं ले वीड़ व्यव धने काभे यहां पर क्या आएगा तो यहां पर आप देख रहेंगे तो यहां पर आजाएगे मिलियंस नेक्स्ट है दे स्टोरी इस अबाउट हाउस रैट रोज फिस अंजर इस फिस नेक्स्ट टिक दा वर्ड देख means contended तो जो वर्ड है contended इसका meaning होता है satisfied या happy तो यहां पर यह हमारा option सही है cry angry sad यह wrong है सही है हमारा option next option the fish in the story was very tall enormous small fat answer is small the fish was very small choose the right word for the given blank if I were only dash how much happier I could be what will come here if I were only larger how much happier I could be सही है answer हमारा larger next do as directed tick the answer where did the child find the sea cell in the poem sea song sea song में जो बच्चा है उसको the sea cell कहां मिला in the garden near a river in the market on the sand तो अपने अगर पढ़िया होगी तो अपने देखा होगा जो बच्चे को sea cell मिलता है कहां मिलता है वो मिलता है on the sand choose the rhyming word for cold cold के लिए rhyming word क्या होगा find and bold cell तो find नहीं होगा यह bold होगा cold bold नेक्स्ट है फिल इन दा मेसिंग लेटर एस यू आर पी डैस डैस एस एस एडी यहां पर क्या होगा अगर आर आई लगा दें तो क्या हो सर्प्राइश्ट हो जाएगा यह लो लगाएंगे तो ऐसा कुछ होता है नहीं वर्ट तो हमारा सर्प्राइश्ट पूरा बन जाए जाए घा तो यह सर्प्राइश हो जाएगा असर अ ग्रूप उपीस इस कॉल अ जाए बॉटम जाए बॉटम जाए खुल जाए श्ट ए बर फिस ऐस ग्रूट जाएंगट सूल बलते हो हुआ है उसको फिल नहीं और बंच नहीं था पाइक नहीं होता है नेक्स फिल ड्री with the right word, a glass of matches, flowers, water, paper, glass of water, circle the odd one, bus, turtle, dolphin, shark, turtle क्या है, dolphin क्या है, shark क्या है, यह सारे water में रहने वाले animals हैं, लेकिन bus क्या है, बस एक vehicle है, तो हमारे right answer is bus, हमें circle करना था, odd one को, जो सबसे अलगो, next, choose the past tense of the word given in the bracket, यहां पर bracket में take दिया गया, इसका past tense क्या होगा, the child takes, took, taking, taken, तो past tense का हो जागा, took, next, rearrange the letters to form a meaningful word, r, w, d, a, n, इससे है, कौन सा word है, सबन सकता है, जो meaningful हो, इसमें r ही नहीं, इसमें d, r, a, w, n है, d, r, a, w, n है, इसमें d नहीं है, इसमें r नहीं है, तो इसमें यह वाले editor सही है, हमारे, oh sorry, word सही है, drawn, और यह meaningful भी है, next, 14th question है, choose the suitable bird to fill the sentence, dogs dash at the strangers, sing, birds, bark, move, dog क्या करते हैं, bark करते हैं, भागते हैं, strangers पर, तो यहां पर bark का जाएगा, next question is 15, choose the correct word using the given clue, a network of fire, sorry, wire or thread to catch fish, जो fish को catch करने के लिए, जो wire use किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, mess बोलते हैं, hall बोलते हैं, pull बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं, mess, next, circle the describing word, monkey have long tails, इसमें describing word कौन सा है, long, long कहीं पर है, yes, option C is right answer, circle the action word, the smallest fish in the school, regard, action क्या हुआ यहां पर, smallest fish है, in the school, school में, regard, यह answer, D is right, regard, next, take the plural word of wolf, wolf का plural क्या होगा, तो हो जाएगा, wolves, यहां पर कहीं है, wolves, यह नहीं है, यह भी नहीं है, यह है, भी, भी option सही है, next, fill in the blank with correct word, mess is dash a song, singing, eating, walking, running, तो song का, क्या कहीं जाता है, singing, तो mess is singing, choose the opposite word of curly, curly का क्या हो जाएगा, straight, curly hairs होते हैं, और straight, curly का straight हो जाएगा, तो यह था हमारा class third का, PT1, sorry, lead का exam, जो last year का है, I hope अब सभी को समझ में आ गया होगा, पढ़ते हैं मिलते हैं, next video में, thank you.